नमस्कार मैं प्रिये रेंजन और आप देख रहे हैं टेडर्स ड्रीम आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं बेदानता इस टॉक के बारे में चुकि इस टॉक में कुछ पोजेटिव निउस आते वह दिखी है उसके क्या इंपेक्ट होंगे सोर्ट टर्म और लॉ इस समय देखेंगे तो हाइली अंडर परफॉर्म बेदानता रहा है जबकि मिटल सेक्टर काफी आउट परफॉर्मिंग रहे और एक नेरो रेंज कंसोलीडेशन ही रहा है तो इस समय देखेंगे तो न्यूज क्या ट्रेंड होते वह दिखी है पहले तो इसकी जो सब्सिड बेदानता और इसके सब्सिडरी जो है वह डेविडिंड के राजा के नाम से भी जाना जाता है और अनदर एक बड़ी न्यूज इससे मैं यह दिखी है वह यहां देखेंगे कि बेदानता टू एक्वाइड बेदानता फॉक्सकं सेमी कंड़क्टर यूनिट जहां हमने दे रहा है तो इस समय देखेंगे तो काफी फेबरेबल रहा है बेदानता के सपोर्ट में रहा है और एक्सपेक्टेशन है कि एक बारे आपको डिविडेंट मिलते दिखें बेदानता अल्मुनियम डिप्लाई more electric forklift to decarbonize mining fleet को ले करके देखेंगे ET auto से ये news trend होते हुए दिखा है mainly जो बड़ी news है वो क्या है semiconductor unit वेदानता के तरफ आते हुए दिखी है delivery already काफी लंबे समय से काफी बेहतर दिख रहा है और 40 to 50% के delivery काफी बेहतर माने जाते हैं और वही delivery एकर more than 50% हो तो वो काफी सांदार नंबर दिखता है यहाँ अगर technical trend देखेंगे तो काफी consolidate form में ही रहा है पिछले event 3 month के return को देखेंगे तो positive 2% का दिखेगा इसके साथी आगे देखेंगे तो इसके chart के माध्यम चाप क्या देखेंगे एक triangle trend बनते दिख रहा है और यहां यह इसी बीच में consolidate कर रहा है तो again and again मैंने repeat कर रहा है 284 के level को ध्यान पर रखेंगे एक बार इस level को breakout करता है तो बड़ी trend भी इस stock में दिख सकता है 284 के level के breakout पर जो हमारा target आ रहा है 296, 320 और 340 प्लस तक के levels आ रहा है lower side 264 के level को ध्यान में रखेंगे यह level branch नहीं होना चाहिए अगर यह level breakdown करता है तो फिर trend जो है negative side में भी दिख सकता है